रंजन्स किचन में सभी का स्वागत है तो आई आज बनने बनाते हैं कच्छे आलू से बनने वाला बहुत ही टेस्टी यम्मी नाश्ता इसके लिए हमें ने दो कच्छे आलू और इसको अच्छे से धूल के हमने छील लिया है और कद्दुकस की बीच वाली साइड होती है इस मेरा दबाकर चाय तो आप इसको कपड़े में भीनिचोड सकते हैं अब इस्में हम डालेंगे कुछ ड्राइ मसाले जैसे कि इसमें डाला मैंने दो चम-च पाणफ्लोर क कॉम नहीं है तो आ पारा- भूंध पाउडर कि सारी जीज़ें अपनी टेस्ट को अhammer हक生 अब हमें शरू मैंसे चाथ मसाला ते शार है कि ़ूदा एला थोड़ी सब्सक्रीट कुछ भी डालने की जूरत नहीं है क्योंकि आलू में अपना moisture होता है उससे ये अच्छे से bind हो जाएंगे अब हातों की सायता से हम इसको अच्छे से roll कर लेंगे ये देखिए बहुत जादा बड़े roll नहीं बनाने हम इसको छोटे छोटे से balls हम इसके बना लेंगे ये देखिए इस size के और सभी material के हम अच्छे स से roll बना लेंगे तेल को मैंने गरम करने के लिए रख दिया था और तेल बहुत अच्छे से गरम होना चाहिए इसके लिए देखिए और तेल में डालने के बाद हम इसको अच्छे से चला लेंगे गयास को थोड़ा सा स्लो कर देंगे जिससे अच्छे से अंदर तक सिक तो इनको आप शाम के नाष्टे में या सुबहें नाष्टे में बना सकते हैं कभी भी बाहर से बहुत ज्यादा क्रिस्पी है ये और अंदर से देखें बहुत ज्यादा सॉफ्ट हैं आप इनको तोड़ के दे सकते हैं खाईए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो वाचिंग या दिर्ष बस्टाइब को जब दो भी फिटाए आप वीडियो ले श्यादाब कीजिए झाइए वीडियो, नाब कीजिए झाएब कीजिए व्यादा ए उनको खुपरा सब्सक्राइब